हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम मुख्यतः बात करने वाले हैं Dassault Aviation को लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। आपने एक चीज़ गौर करी होगी कि पिछले कुछ समय में Dassault Aviation जो है भारत में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है और एक के बाद एक जो बड़े उनके तरफ से निर्णय हैं ये भारत को लेकर लिए जा रहे हैं। और इसी क्रम में आज एक बड़ी अपडेट सामने आई है Dassault Aviation के द्वारा भारत में स्टैब्लिश की जाने वाली MRO Facility को लेकर के। जी हाँ, आपने सही सुना। ANI की रिपोर्ट में ये कंफर्म किया जा चुका है कि Dassault Aviation भारत में एक जो नई maintenance repair और Overhaul Facility है Noida में इस्टेब्लिश कर रही है, जहां पर वो अपने French-origin के जो फाइटर जेट हैं इन्हें टेक्निकल सपोर्ट और MRO support प्रदान करेंगे। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना अराउंड 50 Mirage- 2000 जेट्स को ऑपरेट करती है, जो कि भारत ने 1980 के दशक में खरीदे थे। इसके अलावा आपको पता ही होगा कि भारत के द्वारा 36 की संख्या में जो Rafale fighter jets हैं ये अभी ऑपरेट किए जाते हैं और एक लंबे समय तक ऑपरेट किए जाते रहेंगे। इसके अलावा भारतीय नौसेना भी 26 की संख्या में जो Rafale फाइटर्स हैं इनको खरीदने के लिए कॉन्ट्रैक्ट को कभी भी साइन कर सकती है। तो ऐसे में इनके लिए हमें टेक सपोर्ट भी चाहिए होगा, इनके सर्विस मेंटेनेंस के लिए हमें सपोर्ट भी चाहिए होगा और इसी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जो Dassault Aviation है ये Noida में अपनी जो MRO Facility है ये इस्टेब्लिश कर रही है। French firm ने ऑलरेडी भारत के रक्षा मंत्रालय को और भारतीय वायुसेना को अपनी इस नई जो maintenance repair और Overhaul Facility है, जिसको हम Dassault Aviation Maintenance Repair and Overhaul India के नाम से जानेंगे, यानी DAMROI के नाम से जानेंगे, इसके बारे में अवगत करवा दिया है। और डिफेंस ऑफिशियल ने इस पर बात करते हुए ये कहा है कि भारत की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने भी उनके इस आ, कह सकते कदम का खुले दिल से स्वागत भी किया है। आपको बता दें कि यहाँ पर Dassault Aviation का कहना है कि वो भारत के आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम का सम्मान करते हैं और किसी भी प्रकार से अपना जो योगदान है वो देने के लिए इच्छुक हैं। इस फैसिलिटी की सबसे खास बात ये होगी कि जब इसको इस्टेब्लिश करने की बात सामने आई थी तो बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया था कि फ्रांस आगे चल के जो अपने ही टीम है उसको पुश करेगा यहाँ पर और इंडियन जो इंजीनियर्स हैं और या दूसरे जो कह सकते हैं ऑफिशियल्स हैं उनको जगह जगह नहीं मिलेगी। लेकिन Dassault Aviation ने क्लियर कर दिया है कि यहाँ पर फ्रेंच और इंडियन दोनों टीम काम करेंगी मिल करके और यहाँ पर ना सिर्फ भारत के Rafale फाइटर जेट्स को MRO सपोर्ट दिया जाएगा, बल्कि संभावित है कि जो मित्र देश है भारत के और वो Rafale ऑपरेटर्स भी हैं उनको भी यहाँ से जो टेक सपोर्ट है और MRO सपोर्ट है वो प्रदान किया जाएगा। एक तरफ जहां Dassault Aviation की ये MRO Facility भारतीय वायुसेना के Rafale फाइटर्स के लिए और Mirage- 2000 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वहीं भारतीय वायुसेना के जो जगुआर डेरिन फ्लीट है इसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जगुआर का फ्रेंच कनेक्शन भी है और वहाँ पर इन एयरक्राफ्ट्स को भी MRO मिल सकता है। यानी भारत के लिए ये बातें काफ़ी अच्छी हैं। आपने गौर किया होगा कि जो फ्रांस है इस समय भारत में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है। खासकर अगर हम एरोस्पेस टेक्नोलॉजी की बात करें तो पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि एक के बाद एक जो बड़ी रिपोर्ट है वो हमें देखने को मिली। हालांकि MRO की रिपोर्ट तो आज ANI की है, इसके पहले द प्रिंट की रिपोर्ट में कहा गया है कि अभी जब हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर फ्रांस के दौरे पर होंगे तो उसी समय जो सबमरीन है। इनके अलावा जो जेट इंजन डील है इसको लेकर के भी बातचीत होगी। रिपोर्ट्स में यह दावा किया जा रहा है कि जो इंजन डील है वो अपने अंतिम क्षण में पहुंच चुकी है और कभी भी वो फाइनलाइज की जा सकती है। भारत को 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट क्लास के इंजन की ज़रूरत है कि भारत एक फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ कोलैबोरेशन में बनाएगा। अब प्रबल दावेदारों की बात करें तो वहाँ पर जनरल इलेक्ट्रिक, रोल्स रॉयस और सैफरान ही है। अब अगर हम बात करें रोल्स रॉयस की तो रोल्स रॉयस ने कहा था कि वो भारत के साथ फ्रॉम स्क्रैप एक नया इंजन बनाएंगे जो कि इंडिया की हॉट और ह्यूमिड कंडीशन को ध्यान में रख करके बनाया जाएगा और एक दशक के अंतर्गत वो इंजन बना करके दे भी देंगे और वो इंजन ई जे टू हंड्रेड से संबंधित नहीं होगा। और उसके अलावा जनरल इलेक्ट्रिक ने भारत को जो ऑफर किया था वो F four one four E P E यानी इनहेंस परफॉर्मेंस इंजन का था, जो कि वो 115 से 120 किलोमीटर का थ्रस्ट जनरेट करने में सक्षम होगा और उससे इंडिया की कंडीशन के हिसाब से ट्यून भी किया जाएगा। लेकिन जनरल इलेक्ट्रिक के साथ बात यह है कि वो नई टेक्नोलॉजी ऑफर नहीं कर रहे हैं और ना ही भारत को उनसे जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट और एक्सपोर्ट राइट है वो इतनी आसानी से मिलेगा और इसी को लेकर के जनरल इलेक्ट्रिक की संभावनाएं काफ़ी कम हैं और अब एक ही कंपनी बचती है जिसकी संभावनाएं सबसे ज़्यादा हैं और बाकायदा कहीं ना कहीं इंटरनली ये माना जा रहा है कि प्रोग्राम आगे बढ़ भी चुका है और वो है सैफरान। सैफरान ने भारत को कहा कि वो 100% ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी देने के लिए तैयार हैं और जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है ये म्यूचुअली हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड या यूँ कह लें भारत और फ्रांस के बीच में रहेगा और भारत के पास पूरा एक्सपोर्ट राइट होगा। भारत चाहे तो डिफेंस एप्लीकेशन में इंजन को इस्तेमाल करे या कमर्शियल यूज़ करे, ये भारत के ऊपर है। भारत को एक्सपोर्ट करने के लिए किसी प्रकार की परमिशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे खास बात तो ये है कि फ्रॉम स्क्रैप ये इंजन भारत में बनाए जाएंगे और यहाँ पर जितनी जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र इंजन की भारत को दी जाएगी, फिर चाहे वो हॉट सेक्शन हो, कोर हो, इन सब की टेक्नोलॉजी भारत को मिलेगी। और जो जी टी आर ई है वो इसको लेकर काफ़ी उत्साहित भी है। यहाँ पर उद्देश्य ये है कि 110 से लेकर के 120 किलोन्यूटन का जो इंजन है ये विकसित किया जाए, जो ना सिर्फ एमका की नीड को पूरा कर सके बल्कि भारत के पास यहाँ पर बेहतरीन ऑप्शन ये होने वाला है कि भारत अपने Rafale फाइटर्स में भी इन इंजन का इस्तेमाल कर पाएगा। और इसके अलावा भारत चाहे तो तेजस मार्क टू जो कि एफ फोर एन फोर वो फिलहाल पावर्ड होंगे उनमें भी इन इंजन को रिप्लेस कर जाएगा, कर सकेगा, क्योंकि तेजस मार्क टू भी जो मॉडुलर इंजन बे है उनके साथ आते हैं। तो Rafale फाइटर्स, एमका, टेड बी एफ और तेजस मार्क टू, इन सब के लिए ये जो इंजन है काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। खैर, जो सैफरान है वो ऑलरेडी भारत में अपनी जो इंजन MRO है उसको स्टैब्लिश कर रहा है और उसमें जो कार्य है ये बहुत जल्द शुरू भी हो जाएगा। और ऐसे में भारत के लिए जो French-origin के फाइटर्स हैं इनको मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ये एक संकेत भी है कि अगर एम आर एफ ए टाइम पर हुआ तो भारत के पास ऑप्शन होगा कि वो Rafale को बिना सोचे, बिना सेकेंड थॉट एक्सेप्ट करें। हालांकि वो बात अलग होगी कि एम आर एफ ए अगर आज भी फाइनलाइज होता है तो पहला एयरक्राफ्ट हमें 5 वर्ष से पहले नहीं मिलेगा, ऐसा अनुमान है, क्योंकि Dassault Aviation की ऑर्डर बुक पूरी फुल है।
दो सौ ज़्यादा एयरक्राफ्ट, दो सौ से ज़्यादा एयरक्राफ्ट का ऑर्डर है और इस समय कुछ देश ऐसे हैं जिन्हें ऑलरेडी तीन वर्ष से पहले अभी ये एयरक्राफ्ट नहीं मिल पाएगा। फ्रांस प्रोडक्शन रेट बढ़ा नहीं पा रहा है और जो डिलीवरी है वो कर नहीं पा रहा है। तो ऐसे में संभावित है कि Dassault Aviation एक एडिशनल प्रोडक्शन लाइन को प्रपोज करे भारत में, लेकिन अगर ऐसा भी होता है तब भी भारत को कम से कम तीन से चार वर्षों का इंतजार करना पड़ेगा। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि Dassault Aviation भारत का सहयोग तो कर रही है, लेकिन अगर भारत ये चाहता है कि जो Rafale फाइटर्स हैं ये शीघ्र अतिशीघ्र मिले तो भारत को यहाँ पर कुछ स्ट्रेट फॉरवर्ड डिसीजन लेने पड़ेंगे। क्योंकि Rafale एम की बात करें तो Rafale एम को लेकर के कुछ लोग उत्साहित हैं कि I N S Vikrant में ये हमें देखने को मिलेंगे, डील फाइनलाइज होने वाली है, लेकिन शायद उन्हें नहीं पता कि अगर Rafale एम की डील इसी वर्ष भी फाइनलाइज हो जाती है तो कम से कम तीन वर्ष लग जाएंगे भारतीय नौसेना को पहला Rafale एम मिलने में। यानी कम से कम हमें दो हज़ार अट्ठाईस से उनतीस के पहले या दो हज़ार तीस तक जो Rafale एम है ये I N S Vikrant में ही देखने को मिलेंगे। और ऐसे में अगर एम आर एफ ए होता है तो उसके अंतर्गत भी जो पहला एयरक्राफ्ट है वो हमें दो हज़ार इकतीस से बत्तीस के पहले देखने को नहीं मिलेगा। खैर कोशिश तो यही की जा रही है कि भारत किसी प्रकार से अपने जो फाइटर जेट की फ्लीट है उसको बढ़ा सके और बाकायदा जो इस समय Rafale ऑपरेशनल है इनकी कैपेबिलिटी को भी भारत में इन्हेंस किया जा रहा है और इसमें जो हमें इंडियन मेड वेपन सिस्टम है ये धीरे धीरे देखने को मिलेंगे। और ऐसे में फ्रांस का सपोर्ट भारत के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा, क्योंकि जहाँ तक रिपोर्ट की बात है तो इस समय Rafale एयरक्राफ्ट में जो अस्त्र मिसाइल हैं इनके इंटीग्रेशन को शीघ्र अतिशीघ्र शुरू किया जाएगा और उसके बाद रुद्रम सीरीज़ की मिसाइल भी हमें देखने को मिलेंगी और उसके बाद डी आर डी ओ शॉ जैसे जो वेपन सिस्टम है ये भी हमें Rafale के फ्लीट में देखने को मिलेंगे, जो कि इसकी ताकत को कई गुना ज़्यादा बढ़ा देंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ ये भी बताइए कि क्या जो Rafale fighter aircraft है इसको लेकर भारत को डिसीजन तुरंत लेना चाहिए या फिर भारत ने ऑलरेडी देर कर दी है, और आप फ्रांस के जो निर्णय है इनको कैसे देखते हैं इसके बारे में भी कमेंट ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।